हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं acupressure therapist doctor Jaspal, Ayurveda expert. आज मैं आपके साथ वात पित्त कफ के ऊपर पूरी जानकारी शेयर करूंगा। आपको इसके बाद कोई और वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी। डॉक्टर राजीव दीक्षित, डॉक्टर विश्वरूप और बहुत सारे आयुर्वेदिक चिकित्सा इसके ऊपर बोल रहे हैं, लेकिन आज मैं आपके साथ पूरी डिटेल में शेयर करूंगा और आपको अंग्रेजी दवाइयाँ लेने से काफ़ी राहत मिलेगी और आपका वात पित्त कफ सही रह गया तो आप डेढ़ सौ से ज़्यादा बीमारियों से बच सकते हैं और इम्यूनिटी बढ़ जाएगी और आपको कभी भी पेट की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, उम्र भी बढ़ जाएगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को आप शेयर जरूर कर देना सबको। दो चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करूंगा जो हैरानीजनक भी है और सच भी है। एक तो हम अंग्रेज जाने के बाद भी अंग्रेजों के गुलाम हैं और चिट्टी चीज़ें आज भी हमको बहुत पसंद है, जैसे चिट्टी चीनी, चिट्टा नमक, चिट्टा ड्रग्स भी लोग लेते हैं। तो चिट्टी चीज़ों को हमको अवॉइड करना पड़ेगा, हमें अपनी ज़िंदगी से चिट्टी चीज़ें बाहर निकालनी पड़ेगी। गुड़ का सेवन करिए, चीनी हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं है। वॉशिंग पाउडर निरमा, यही कहूंगा मैं तो। लेकिन गन्ने का रस हरे रंग का होता है तो चीनी चिट्टे रंग की बनी है तो कुछ ना कुछ किया है, ये सेहत के लिए अच्छी नहीं है, इसको अपनी ज़िंदगी से बाहर करिए। दूध में चीनी डालने से इसका कैल्शियम भी खत्म हो जाता है। बच्चों को हम हड्डियां कमज़ोर बना रहे हैं अगर हम दूध में चीनी डालते हैं तो। आप हैरान रह जाओगे कि रसोई घर, हमारे घर की किचन आयुर्वेदिक चिकित्सालय है। पैंतीस हजार साल पहले से जो भगवत ने अष्टांग हृदय में जो औषधियाँ लिखी हैं वो सभी हमारी रसोई में उपलब्ध हैं। हम उसको अपना आयुर्वेदिक हॉस्पिटल माने तो कभी भी हॉस्पिटल जाने की नौबत नहीं आएगी। उसके बाद दूसरी चीज़ मैं कहूँगा, जो ठंडा फ्रीज़र का बर्फ़ वाला पानी और कोल्ड ड्रिंक्स, बाकी भी पैकिंग वाले फ्रूट्स जूस, वो भी अवॉइड करने चाहिए। हम कंपनियों को तो बढ़ोतरी दे रहे हैं, फॉरेन की कंपनियों को तो हम अमीर कर ही रहे हैं, लेकिन मिट्टी के घड़े का पानी ना पी के हम अपने देश के जो घड़ा बनाने वाले गरीब वर्ग के लोग हैं उनका रोजगार भी छीन रहे हैं और अपनी सेहत को भी बीमार कर रहे हैं। ठंडा पानी पीने से वात पित्त कफ बहुत बिगड़ता है, क्योंकि बाहर का टेम्परेचर 27 डिग्री से नीचे जो भी पानी होगा, फ्रीजर का तो 5 डिग्री पे होता है, वो आपकी बॉडी टेम्परेचर के अनुकूल नहीं है, आपको कई प्रकार की बीमारियां लगाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारी जो बॉडी है वात पित्त कफ को समझने के लिए कि हमारी बॉडी टाइप क्या है, हमारी बॉडी में वात ज़्यादा बनता है, कफ बनता है, पित्त बनता है। कई लोगों को दो गुण भी बनते हैं, दो दोष भी कईयों के बिगड़ जाते हैं, कोई वात पित्त इकट्ठा बिगड़ जाता है, पित्त कफ या वात कफ। कईयों के त्रय दोष भी होते हैं, बहुत रेयर होता है। लेकिन इन दोषों को समझने के लिए पहले हम बताएंगे आपको कि भी पांच तरह का जो पांच तत्व से हमारा शरीर बना है और पांच हिस्सों में हमारी बॉडी बटी हुई है। पांच तत्व कौन से? हवा, पानी, अग्नि, धरती और आसमान। ये जो हमारा सिर से लेके गर्दन तक का हिस्सा है, ये स्काई में आता है, आकाश। और इससे रिलेटेड क्या है? मेंटल की जितनी प्रॉब्लम्स है, मानसिक रोगों की प्रॉब्लम है। उसके बाद ये हमारे पेट के ऊपर जो छाती तक ये हवा का हिस्सा है, जहां से हम सांस लेते हैं, फेफड़े हैं हमारे। तो ये फेफड़ों के नीचे जो पेट है, ये अग्नि का रिप्रेजेंट करता है, फायर को रिप्रेजेंट करता है। उसके बाद पेट से नीचे लेके घुटनों तक जो है वो पृथ्वी को रिप्रेजेंट करता है और उससे नीचे पैरों तक जो है वो जल को रिप्रेजेंट करता है। और ये जो हमारा वात का सबसे पहले बात करते हैं, किसी का वात बिगड़ जाए, वात मत बिगड़ने दीजिए, 80 से ज़्यादा रोग पैदा होते हैं। और किसी का अगर पित्त बिगड़ जाए तो 40 से ज़्यादा रोग पैदा होते हैं। किसी का कफ बिगड़ जाए तो 20 से ज़्यादा रोग पैदा होते हैं। कईयों के तीनों ही बिगड़े हुए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, जब हवा और आसमान का मिश्रण होता है तो वात रोग उत्पन्न होते हैं। वात रोग उत्पन्न होने के कारण ज़्यादातर एंजाइटी, डिप्रेशन, जोड़ों की दर्दें, back pain, cervical, disc pain, L four L five S one की प्रॉब्लम, स्पॉन्डिलिटिस और जोड़ों की दर्दें, आर्थराइटिस, रूमेटाइड आर्थराइटिस, गंठिया, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो वात रोगियों को क्या उपाय करना चाहिए? वात रोगियों को सबसे पहले वात बढ़ाने वाली चीज़ों को बंद करना चाहिए, जैसे चावल, वाइट चने, चिट्टे चने और राजमा, और भी कोई वात बढ़ाने वाली जैसे आइसक्रीम वगैरह, ठंडी चीज़ें, फ्रीज़र वाली बई चीज़ें नहीं खानी चाहिए जिनसे वात बढ़ जाए, तो नहीं तो बहुत सारी जोड़ों की प्रॉब्लम हो सकती है। और इससे फिजिकल हेल्थ नहीं बिगड़ती, मेंटल हेल्थ भी बिगड़ जाती है, जिसकी वजह से आज लोग आत्महत्या भी कर रहे हैं, डिप्रेशन, एंजाइटी के शिकार हो रहे हैं, उनकी बात बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है।
और अगर वात के उपाय की बात करूं तो बहुत ही सरल उपाय है। आज से पैंतीस हजार साल पहले भी इसका उपयोग किया जा रहा था, जो भागवत में भागवत जी ने अष्टांग हृदयम ग्रंथ में लिखा हुआ है। दाल चीनी और सुंड का उपयोग करना जब भी खाना खाए। कुछ सूत्र मैं आपको लास्ट में बताऊंगा पानी के रिलेटेड, जिसकी अगर आप सेवन उस पानी को उस तरीके से कर लेंगे तो आप 80% से ज्यादा वात पित्त कफ को बैलेंस कर लेंगे। आपका कभी वात पित्त कफ नहीं बिगड़ेगा अगर आप अपनी लाइफ में सिर्फ पानी का डिसिप्लिन ले आएंगे। पानी के डिसिप्लिन को डिसिप्लिन को हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। यम नियम संयम भी आयुर्वेद का हिस्सा है। हमको एक्सरसाइज करना, नियम पे खाना, सोना, पीना और संयम रखना, क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए सेहत के हिसाब से, और वात पित्त कफ के हिसाब से अलग अलग लोगों को क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, इसका भी तभी पता चलेगा जब आपको यह पता चलेगा कि आपकी बॉडी में वात बढ़ा हुआ है, कफ या पित्त। तो ये सबसे ज्यादा जरूरी है। तो वात रोगियों के लिए क्या है, दाल चीनी एक चुटकी और सूंड की एक चुटकी अगर खाने के बाद आप या खाने के साथ इस्तेमाल करेंगे तो आपका काफी हद तक वात बैलेंस होना शुरू हो जाएगा। और चाय सुबह बिल्कुल मत पीजिए। सुबह वेजिटेबल्स का जूस, फ्रूट का जूस, नारियल का पानी आप सेवन कर सकते हैं, लेकिन चाय बिल्कुल मत पीजिए। दिन में अगर फिर भी अगर आपका मन करे तो दिन में आप चाय पी लें। चाय कंपनियों को हमने पैसे ही कमा के देने हैं, लेकिन चाय पीने से कोई भी फायदा नहीं होता, नुकसान ही होते हैं। गैस बढ़ती है, कई प्रॉब्लम्स आती है, जोड़ों में दर्दें बनती हैं, कमजोरी आती है। तो उसके बाद आप कावा पी सकते हैं। और आयुर्वेद के हिसाब से सुबह आप खाने के साथ जूस या कावा पिएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। रात को खाने के साथ आप दूध पिएंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। खाने के तुरंत पानी मत पीजिए, वो मैं लास्ट में एक बार फिर बता दूंगा। खाना खाने के बाद तुरंत पानी मत पीजिए, एक डेढ़ घंटे के बाद पानी पीजिए। खाने के तुरंत बाद आप कावा पी सकते हैं या फ्रूट का जूस, वेजिटेबल का जूस सुबह पी सकते हैं, क्योंकि सुबह वात, दिन में 24 घंटे में भी हमारा वात पित्त कफ बैलेंस अलग अलग होता है। सुबह वात ज़्यादा होती है, दोपहर को पित्त और शाम को कफ। सुबह आप जूस का सेवन कर सकते हैं, दोपहर को आप छाछ, लस्सी का सेवन कर सकते हैं।
दही का सेवन कर सकते हैं और रात को आप दूध का सेवन कर सकते हैं, गर्म दूध का, गुड़ के साथ, चीनी मत यूज करिए। या आप मिश्री यूज कर सकते हैं, वो भी कौन सी मिश्री, जो डेले वाली धागा होता है जिसमें, वो वाली मिश्री। उसके बाद आते हैं हम पित्त दोष वालों के लिए। पित्त दोष बिगड़ने से फिजिकल भी प्रॉब्लम आती है और मेंटल भी आती है, और एंजाइटी, जेलस, स्ट्रेस, गुस्सा, ये भी बढ़ते हैं, क्योंकि पित्त बढ़ने से ये बढ़ता किस कारण है, जब अग्नि और जल का मिश्रण होता है तो पित्त बढ़ता है। तो अग्नि का ज्यादा संबंध है पेट से, तो पेट की सभी प्रॉब्लम्स पित्त के कारण आती है। खाना ना पचना, सुबह पेट साफ ना होना, इंडाइजेशन रहना, अल्सर हो जाना, एसिडिटी रहना, गैस रहना, ये सारी प्रॉब्लम पित्त की वजह से है। और पित्त का भी एक सरल उपाय Ayurveda में बताया है भागवत जी ने कि भी आप अजवाइन का सेवन कर सकते हैं। मुगलों और पिछले टाइम से कभी भी मसाला लफ्ज यूज नहीं किया गया, ग्रंथों में, वेदों में मसाला लफ्ज यूज नहीं किया गया, आए औषधि यूज किया गया। जीरा एक औषधि है, अजवाइन एक औषधि है, दालचीनी एक औषधि है। अगर आप देखें अस्पतालों से बचना चाहते हैं तो आपका रसोई घर सबसे बड़ा आयुर्वेद चिकित्सालय है। लेकिन कुछ ऐसी औषधियां हैं जो हमारे दादे दादी बताते थे, लेकिन हमने वो आज रसोई में नहीं रखी। हम तो रसोई में भी जाना पसंद नहीं कर रहे आज की डेट में। बाहर का पिज़्ज़ा बर्गर खाएंगे, टाइम बचाएंगे और टाइम को काम पे लगाएंगे। लेकिन भाई अगर हम अपना खाना भी खुद नहीं बना सकते, अपनी किचन में आयुर्वेद औषधियाँ नहीं ला सकते, तो आखिरकार हमको बड़ी बड़ी बीमारियां तो घेरेंगी घेरेंगी, लेकिन साथ के साथ उम्र भी कम होगी। तो हमको अपना रसोई घर ही चिकित्सालय हॉस्पिटल बना लेना चाहिए, तो हम बहुत बड़े लाखों रुपये खर्चे से बच सकते हैं। जो आने वाले टाइम हमें बीमारियां लग सकती हैं उनसे बच सकते हैं, अंग्रेजी दवाइयों से, अंग्रेजी डॉक्टरों से, जो हमें सिर्फ दवाई देते हैं, एडवाइस नहीं देते। तो उसके बाद मैं बताऊंगा पित्त का सरल उपाय है अजवाइन। ये एक औषधि है। अजवाइन का सेवन आप सब्जी में भी कर सकते हैं, दही में भी कर सकते हैं, या फिर खाना खाने के बाद आप आधा चम्मच अजवाइन वैसे भी पानी के साथ, एक घुट पानी के साथ खा सकते हैं, लेकिन खाने के साथ पानी मत पीजिए, फिर दोबारा बोल रहा हूं।
हाँ, अगर किसी को पाचन शक्ति में प्रॉब्लम है तो वो अजवाइन, पुदीना, अनारदाना और काला नमक डाल के उसमें प्याज डाल के उसकी चटनी बना सकता है। या फिर अगर उसके पास पुदीना अवेलेबल नहीं है तो काला नमक और अजवाइन सिंपल यूज करे तो उसकी पाचन शक्ति भी बढ़ेगी, इम्यूनिटी भी बढ़ेगी। तो आगे बात करते हैं, तो वात से 80 से ज्यादा रोग हो गए, उसके बाद पित्त से 40 से ज्यादा रोग हो गए, और अगर किसी का कफ बैलेंस बिगड़ता है, कफ बिगड़ने का कारण है जब किसी के जल और धरती के मिश्रण में प्रॉब्लम होती है। तो जल, कभी कईयों के आप टांगे देखेंगे बहुत ज़्यादा भारी हो जाती है, तो कहते हैं ना उसके पानी भर गया टांगों में, तो पानी टांगों से रिलेटेड है जल। तो इन लोगों को ज़्यादातर क्या होता है, कफ, कोल्ड, जुकाम, साइनस, नीचे आना, बीमार रहना, आलसी रहना, लेजी रहना, मोटापा आ जाना, ओबेसिटी, तो ये सारी प्रॉब्लम्स कफ दोष बिगड़ने से आती हैं। और कफ दोष बिगड़ने से बिगड़ने का कारण है ज़्यादा ऑयली फूड्स खाने। पित्त दोष बिगड़ने का कारण है ज़्यादा मसालेदार, का लाल मिर्ची, स्पाइसी चीज़ें, बाहर का खाना पीना खाने, कुरकुरे खाना, ये पित्त बिगाड़ता है। और वात बिगड़ने का कारण आपको बताया है ज़्यादा वाई दोष वाली चीज़ें खाना, ज़्यादा चावल, ज़्यादा खट्टी चीज़ें, आइसक्रीम, ठंडी चीज़ें, और ठंडी और खट्टी चीज़ें कफ भी बिगाड़ता है। तो कफ जो दोष बिगड़ता है उससे मेमोरी में भी लॉस होता है, तो मेंटल में भी इसका असर पड़ता है माइंड में। तो कफ का भी एक सरल उपाय आपको बता रहा हूं, सिंपल सरल उपाय, हार्ट अटैक से भी बच सकते हैं इस उपाय से, जो आयुर्वेद का खजाना है। सिंपल आप एक चम्मच शुद्ध शहद मिल जाए या गुड़ मिल जाए, इससे आप खाना खाने के बाद अगर सेवन करते हैं तो आपका कफ दोष बिल्कुल सही रहेगा। और इसके अलावा हम हजारों लाखों रुपया चीनी पे वेस्ट कर रहे हैं, चाय पे वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन 20 रुपए की अगर हम अर्जुन की साल ले आए तो हम हमने जितना कचरा खाया है बाहर का, लोगों की शादियों में, पार्टी में, बाहर का पिज़्ज़ा बर्गर जो खाया है, उस सबसे जो कचरा बना है वो कचरा कहाँ गया? हमारे खून में। अगर अर्जुन की साल ले आए, 20 रुपए उसका भाव है, लेकिन हम बड़ी बड़ी कंपनियों के बड़े बड़े पैकिंग वाले प्रोटीन, हॉर्लिक्स, बॉर्नविटा, और कई कुछ हम ले रहे हैं, रसना और fruit juice, real juice, Tropicana juice, जो सब बीमारियों का घर है। और पैकिंग वाले जितने फूड्स हैं, ये सब डेड फूड्स हैं। लेकिन हम फ्रेश वेजिटेबल्स, फ्रेश फ्रूट्स, पानी वाले फ्रूट्स, वाटरमेलन, पपीता अगर यूज करेंगे तो ये वात पित्त कफ हम हमारा बिगड़ेगा ही नहीं। पित्त वालों के लिए तो पानी वाले फ्रूट्स बहुत ही अच्छे हैं। और गुड़ और शक्कर सरल उपाय है कफ को सही करने के लिए। और सच बता रहा हूं, मुझे खुद साइनस की प्रॉब्लम थी। मैं आईटी का स्टूडेंट था किसी टाइम और वेबसाइट्स बनाता था, जॉब करता था। मैं आयुर्वेद में आया, डॉक्टर बना, एक्यूप्रेशर थेरेपी सेंटर खोला। तो उससे पहले मैंने खुद प्रैक्टिकली अपना साइनस होम्योपैथी से कंट्रोल किया हुआ था दो साल के लिए। लेकिन जब मैंने होम्योपैथी मेडिसिन छोड़ा, मेरा साइनस फिर शुरू हो गया। मुझे बहुत ज़्यादा नीचे आती थी, मेमोरी लॉस हुआ। लेकिन आज मैंने खुद अपना साइनस कंट्रोल किया हुआ है, तो अपने परहेज और अपना खुद का इलाज करके। एक तो आप शरदाई बना के पिएं, खसखस का इस्तेमाल करें, बादाम का इस्तेमाल करें, मगज का इस्तेमाल करें, हरी इलायची का इस्तेमाल करें, ब्रह्मी बूटी, शंख पुष्मी का इस्तेमाल करें। मैंने खुद किया, आज मुझे अच्छे रिजल्ट मिले हैं। दूसरा, आप शहद को सिंपल यूज़ कर सकते हैं, या शहद को अदरक में मिला के यूज़ कर सकते हैं, या गर्म पानी करके कोसा पानी सुबह, या जीरे में पानी को गर्म करके उससे तसीर ठंडी हो जाएगी, उसमें नींबू डाल के, उसमें अदरक का रस और शहद डाल के आप पी सकते हैं। उससे मेरा, मैंने भी अपने शरीर को फिट किया है और वेट भी कम किया है। अट्ठासी किलो से आज मैंने 62 किलो किया है। तो ऐसे ही औषधियाँ यूज़ करके किया है, कोई हजारों लाखों की मैंने मेडिसिन खा के नहीं किया। सिंपल, सरल, सस्ती और टिकाऊ आयुर्वेदिक औषधियाँ यूज़ करके मैंने अपना वजन कम किया है। तो इसके अलावा मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं रहस्य, आयुर्वेद का रहस्य। अगर आप वात पित्त कफ से, जो मैं आपको बोनस दे रहा हूं, वात पित्त कफ से बचने के लिए, इसको बैलेंस रखने के लिए, ये दोष कभी बिगड़े ही ना, ये डेढ़ सौ बीमारी हमें छू भी ना पाए, हमारी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो जाए जैसे किसी देश की सेना इतनी स्ट्रांग होती है कि भी वो देश के अंदर कोई घुसपैठ, कोई आतंकवाद आ ही नहीं सकता, तो कोई वायरस आ ही नहीं सकता। तो कोरोना क्या चीज़ है? कोरोना तो आ ही नहीं सकता, कोई भी वायरस नहीं आ सकता अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है, बीमारियों से लड़ने की ताकत स्ट्रांग है। तो उसके लिए आपको रहस्य बता रहा हूं जो आयुर्वेद में बताया गया है और पैंतीस हजार साल से चल रहा है और आज भी है।
सिर्फ एक इंसान को छोड़ के बाकी सभी पशु पंछियां इस रहस्य को जानते हैं। सिर्फ ये एक इंसान ही मूर्ख है जो बहुत सारी इधर उधर की चीजों में, एड्स में, टीवी की एड्स, यूट्यूब की एड्स, कोका कोला की एड्स, ये दिल मांगे मोर की एड, कुरकुरे की एड, लेज की एड्स दे के आज की जनरेशन उनके पीछे भाग रही है। लेकिन मैं आपको सरल उपाय बता रहा हूं, पानी का रहस्य। पहली बात कि कभी भी खाना खाने के साथ पानी मत पिए। मैं पहले भी बता चुका हूं, कभी भी वात पित्त दो कफ का दोष नहीं बिगड़ेगा। खाना खाने के कम से कम एक घंटे बाद पानी पिए, ज्यादा से ज्यादा डेढ़ घंटे के बाद पानी पिए। दूसरा, पानी कभी भी गड़गड़ करके मत पिए एकदम। खाना खाने के डेढ़ घंटे बाद जितना चाहे पानी पिए, जितनी प्यास है उतना पानी पिए, कोई मिनती गिनती नहीं है इतना पिए, दो लीटर, चार लीटर, पांच लीटर, जितना पी सकते हैं, लेकिन खाना खाने के साथ नहीं। हाँ, कई पूछते हैं खाना खाने के बीच पी सकते हैं, पहले पी सकते हैं। अगर इमरजेंसी एक्सीडेंट हो जाए, कोई खांसी आ जाए, कोई चीज गले में अटक जाए, तो एक घूंट दो घूंट पी सकते हैं, वो भी थोड़ा गुनगुना। खाने के साथ पानी मत पिए, पहले भी मत पिए, एक घंटा पहले या बाद में पानी पिए। दूसरा, पानी को गड़गड़ करके मत पिए। आजकल तो ये बोतल लेते हैं, मुंह भी नहीं लगाते और पानी अंदर, तो हम बीमार हो रहे हैं। बड़ी बड़ी कैंसर जैसी बीमारियां हमें घेर रही हैं। सबसे बड़ा कारण प्लास्टिक, जो प्लास्टिक में हम प्रोसेस्ड फूड पैक होके आते हैं, प्लास्टिक में पानी रहता है, धूप पड़ता है, वो प्लास्टिक पानी में घुलता है और पैसे दे के हम पानी लेते हैं। फ्रेश पानी नलके का, नल का, कुएं का हम नहीं पीते, लेकिन पानी पैसे लेके पीते हैं। ये जो आरओ का पानी है, सबसे बड़ा कारण है जोड़ों की दर्दों का, आपकी इम्यूनिटी खराब करने का, आपको कोरोना कराने का, ये सब प्लान्ड है पीछे से। तो पानी आप शुद्ध कुएं का या धरती से नल का, मोटर का निकला हुआ पिए, जो हमारे शरीर के लिए सही है। वो ये डेढ़ सौ दो सौ टी डी एस नॉर्मल है, हमारी बॉडी इसको एब्जॉर्ब करती है। इसे में हमारे सारे खनिज पदार्थ, calcium, sodium, potassium, zinc, magnesium, जो हमारी हड्डियों को चाहिए वो मिलते हैं, बॉडी को चाहिए मिलते हैं, खून को चाहिए मिलते हैं। उसके बाद पानी को घूट घूट करके, सिप सिप करके पिए, जैसे हम चाय पीते हैं। जैसे हम पानी को पीते हैं तो सांस मत लीजिए और ऐसे पानी पिए धीरे धीरे के जैसे हम, हम हमको सांस चढ़ जाए, हमको एक बार सांस चढ़ जाए, तो ऐसे पानी पिए, कभी भी मोटापा नहीं आएगा, कभी भी ये वात पित्त कफ की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तीसरा, ठंडा और बर्फ वाला, फ्रीजर वाला पानी बिल्कुल मत पिए, कोल्ड ड्रिंक बिल्कुल मत पिए, रियल जूस, ट्रॉपिकाना ऐसे जूस बिल्कुल मत पिए।
नॉर्मल पानी पिए, मिट्टी के घड़े वाला पानी पी सकते हैं, बहुत अच्छा है सेहत के लिए। या नॉर्मल आप पानी पी सकते हैं, तांबे के जग में पानी रख के उसको पी सकते हैं, वो शांति भी देता है, डिप्रेशन को भी दूर करता है। और एकदम जैसे नल से पानी हम भरते हैं, एकदम पानी का जो होता है फ्लो बहुत ज़्यादा होता है, तो एकदम पानी गिलास में डाल के एकदम नहीं पीना चाहिए, क्योंकि पहले पानी को शांत होने देना चाहिए, उसको पड़ा रहने देना चाहिए जग में, घड़े में, तो उससे वो शांत हो जाता है। अगर आप शांति चाहते हैं जीवन में तो पानी को पहले शांत होने दीजिए, फिर पानी को पीजिए। उसके बाद लास्ट जो मैं आपको बता रहा हूं कि पानी को कभी भी खड़े होके मत पिए, क्योंकि जब ये हम ठंडा पानी बर्फ वाला पीते हैं, जहां हम खड़े होके पानी पीते हैं, तो जो हमारी बड़ी आंत है उसमें प्रॉब्लम होती है, उसकी सफाई नहीं होती। फिर प्रॉब्लम क्या रहती है, सुबह पेट खाली नहीं होता। और जिस बंदे का सुबह पेट खाली नहीं होता उसका देखो सारा दिन खराब निकलता है। और जिसका पेट सुबह खाली नहीं होता, मल मूत्र त्याग करने में दिक्कत होती है, सबसे ज़्यादा बीमारियां उसको लगती हैं। 300 से अधिक बीमारियां उसको लगती हैं जिसकी पेट की प्रॉब्लम रहती है और सुबह पेट साफ नहीं होता। सुबह आप एक्सरसाइज भी तभी कर सकते हैं जब आपका पेट साफ हो जाए, और करनी भी तभी चाहिए जब पेट साफ हो जाए, पहले नहीं करनी चाहिए। और एक और अहम सूत्र है आयुर्वेद में, सुबह उठते सार आप ब्रश मत कीजिए, चूली मत कीजिए, सुबह सुबह उठ के गुनगुना पानी पिए। सर्दियों में तो थोड़ा गुनगुना गर्म पानी पीना चाहिए, गर्मियों में भी ठंडा पानी मत पीजिए, सुबह नॉर्मल पानी या गुनगुना पानी सुबह पीजिए, जितना ज़्यादा हो सके, बिना ब्रश किए, बिना कुल्ला किए, बिना दातुन किए। जो हमारे सुबह की लार होती है उसको हम आँखों में भी लगा सकते हैं, आँखों की रोशनी तेज होती है। और सुबह पानी पीने से पाचन तंत्र बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग हो जाती है, क्योंकि जो जुबान में हमारे लार होती है इसमें बहुत सारे ऐसे जीव हैं जो हमारे अंदर जाके इम्यूनिटी बढ़ाते हैं। तो वात पित्त कफ के रिगार्डिंग मेरे हिसाब से आपको और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरा ज्ञान मैंने इस वीडियो में दे दिया है। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिए, स्मैश करिए लाइक बटन, वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपकी मोटिवेशन की ज़रूरत है। वीडियो शेयर करने से, लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मैं और वीडियोज़ लेके आऊँगा हेल्थ के लिए और आपकी सेवा में ऐसे ही हाजिर रहूँगा। Thank you, thank you.